प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है सीहोर जिले की चिट्ठी। आलेख प्रदीप सिंह चौहान, वाचक स्वर संयुक्ता बैनर्जी। अपने सोने जैसे स्वादिष्ट शरबती गेहूँ के लिए प्रसिद्ध सीहोर जिला इन दिनों ग्रीष्म की भीषण तपन के दौर से गुजर रहा है। जिले में रबी सीजन में इस बार गेहूँ की फसल के बम्पर उत्पादन ने एक नया रिकॉर्ड बनाया है। सीहोर जिले में रबी के सीजन में बनाए गए 230 गेहूँ खरीदी केंद्र से रिकॉर्ड छह लाख तीस हजार आठ सौ दस टन गेहूँ की खरीदी की जा चुकी है, जबकि पिछले साल चार लाख छप्पन हजार टन गेहूँ की खरीदी की गई थी। सीहोर के प्रसिद्ध सलकनपुर देवीधाम मंदिर परिसर में उज्जैन के महाकाल लोक की तर्ज पर 200 करोड़ रुपए की लागत से देवी महालोक बनाया जा रहा है। इस निर्माण को लेकर पिछले दिनों भोपाल स्थित सीएम हाउस में आयोजित एक धार्मिक कार्यक्रम में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने माँ विजयासन की चरण पादुका की पूजा अर्चना कर इन शिलाओं को चार अलग अलग रथों में स्थापित कर हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। ये रथ जिले की चारों विधानसभा क्षेत्र में घूमकर हर घर से एक ईंट संग्रहित करेंगे। इन ईंटों को देवी महालोक के निर्माण में लगाया जाएगा। प्रदेश में बोर्ड परीक्षा पैटर्न पर कराई गई कक्षा पांचवीं और आठवीं की परीक्षाओं के परिणाम में सीहोर जिले के विद्यार्थियों ने उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है। प्रदेश की रैंकिंग में सीहोर जिला कक्षा पांचवीं के परीक्षा परिणाम में प्रदेश में तीसरे स्थान पर और आठवीं के परीक्षा परिणाम में प्रदेश में दूसरे पायदान पर रहा। कक्षा पांचवीं का परीक्षा परिणाम पचानवे दशमलव छह दो प्रतिशत रहा, जबकि कक्षा आठवीं का परीक्षा परिणाम बानवे दशमलव तीन आठ प्रतिशत रहा है। बीते दिनों केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर सीहोर पहुँचे। उन्होंने भाजपा संगठन के जिला स्तरीय पदाधिकारियों और जनप्रतिनिधियों की बैठक लेकर आगामी विधानसभा चुनावों के लिए उनका फीडबैक लिया। बीते दिनों सीहोर जनपद पंचायत के ग्राम गुडबेला में मुख्यमंत्री कन्या विवाह निकाह योजना के अंतर्गत सामूहिक विवाह सम्मेलन आयोजित किया गया। इस विवाह सम्मेलन में 415 जोड़े दाम्पत्य सूत्र में बंधे। इस सम्मेलन को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने वर्चुअली संबोधित किया और वर वधु को आशीर्वाद दिया। पिछले दिनों मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान सीहोर जिला अंतर्गत अपनी गृह विधानसभा बुदनी के एक दिवसीय दौरे पर पहुँचे। उन्होंने बुदनी के जोनतला, नांदनेर, सियागेन और जैद गाँव में आयोजित अलग अलग कार्यक्रम में भाग लेकर एक सौ अड़सठ करोड़ की राशि के विकास कार्यों का भूमि पूजन और लोकार्पण किया। जिला न्यायालय परिसर में वर्ष की द्वितीय नेशनल लोक अदालत का आयोजन किया गया। इसका शुभारंभ जिला और सत्र न्यायाधीश और जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के अध्यक्ष अमिताभ मिश्र ने किया। इस अदालत में कुल पाँच हजार सात सौ बानवे प्रकरण रखे गए थे। इनमें से चार सौ पिचासी प्रकरणों का निराकरण किया गया। पिछले दिनों सीहोर जिले में मुख्यमंत्री जनसेवा अभियान 2.0 प्रारंभ किया गया। कलेक्टर प्रवीण सिंह ने जानकारी देते हुए बताया कि जिले में 25 मई तक संचालित इस अभियान में 15 विभागों की निन्यानवे सेवाओं का लाभ नागरिकों को प्रदान किया जा रहा है।
बीते दिनों सीहोर जिले के दोराहा टप्पे को प्रदेश सरकार ने कैबिनेट की बैठक में तहसील बनाने की स्वीकृति प्रदान की। बीते दिनों सीहोर के शासकीय चंद्रशेखर आजाद स्नातकोत्तर अग्रणी महाविद्यालय ने अपनी स्थापना के बाद पहली बार नैक मूल्यांकन में तीन दशमलव एक दो सीजीपीए के साथ आगामी पाँच वर्षों के लिए ए ग्रेड प्राप्त कर लिया है। प्रदेश के सभी जिलों में चल रहे यू डायस एंट्री के कार्य में सीहोर जिला प्रदेश में सबसे आगे रहा है। जिले में शत प्रतिशत स्टूडेंट्स की प्रोफाइल कंप्लीट हो चुकी है। पिछले दिनों सीहोर नगर पालिका परिषद द्वारा आयोजित समारोह में पीएम आवास योजना के अंतर्गत पात्र हितग्राहियों को राशि वितरित की गई। इस समारोह में चार हजार छह सौ तेईस पात्र हितग्राहियों को प्रथम किस्त का भुगतान किया गया। सीहोर जिले में वन विभाग की सख्ती और देखरेख से बाघों का कुनबा लगातार बढ़ रहा है। ऐसे में बिलकिसगंज क्षेत्र के खारी के जंगल में एक बाघिन ने दो शावकों को जन्म दिया। जिले में इनको मिलाकर अब बाघों की संख्या अट्ठाईस हो गई है। जर्मनी के बर्लिन में 12 से 24 जून तक आयोजित होने वाले स्पेशल ओलंपिक में भारतीय फुटबॉल टीम का अंतिम शिविर नोएडा में चल रहा है। भारतीय फुटबॉल टीम के दल में सीहोर जिले के आष्टा नगर की प्रतिभाशाली फुटबॉलर कुमारी सिमरन राशि तिवारी भी सम्मिलित हैं। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।